नमस्कार दोस्तों आप सभी के स्टॉक इजी में स्वागा थे दोस्तों आज हम TCS शेयर को यहाँ पर अनलाइस करने वाले हैं जैसे कि आप देख सकते हैं कि इसमें आपको गिरावत देखने को मिल रही है IT शेयर में तो यहाँ पर आपको थोड़ा वेट करना होगा जब तक आपको कोई confirmation नमिल जाए या फिर कोई bullish indication नमिल जाए कोई bullish candlestick pattern आपको नमिल जाए तब तक आपको थोड़ा यहाँ पर वेट करना होगा जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं TCS की weekly chart पे आपको यहाँ पर bullish हरामी candlestick pattern बनते वे दिख रहा है किस तरह यहाँ पर bullish candlestick pattern form ह अब यहाँ पर हमें buying करनी है या नहीं करनी है इसके लिए हम अपने daily chart पर जाएंगे और daily chart पर देखेंगे इसका trend आपको यहाँ पर down दिख रहा है तो हम यहाँ पर अपना trend line draw करेंगे और जब यह trend line हमारा break होगा तब हम यहाँ पर अपनी एक long की position बनाएंगे यानि कि आ पर जो trend line है प्राइज अपने trend line के पास आ चुकी है और काफी बार यहाँ से resistance लेके return नीचे के और गिर चुकी है अब जब यहाँ पर आपको यह break out मिल जाएगा यहाँ पर bullish candle बन जाएगी इसको break करके तब यहाँ पर हम अपनी एक long की position बना लेंगे तो दोस्तों आशके अगर इस टॉपिक से रिलेट कोई भी टाउट है तो कमेंट करके ज़रूर पुछें अगर तक आप मैं चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जब्सक्राइब करें आपसे जल मिलें नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ